गजब की दीवानगी है तुम्हारी मोहब्बत में, गजब की दीवानगी है तुम्हारी मोहब्बत में, तुम हमारे नहीं फिर भी हम तुम्हारे हो गए। गजब की दीवानगी है तुम्हारी मोहब्बत में, तुम हमारे नहीं फिर भी हम तुम्हारे हो गए। Log x minus log y, आप जानते होंगे log x minus log y logarithm में एक बहुत ही फेमस प्रॉपर्टी है, log x by y के बराबर होता है। Log x minus log y log x by y के बराबर होता है। ये लोगैरिथम में एक आइडेंटिटी है, आप जानते भी होंगे। मगर आज मेरा जो डिस्कशन है वो ये है कि log x minus log y क्या log x plus y के बराबर हो सकता है? क्या ऐसे x y exist करेंगे कि log x minus log y log x plus y के बराबर हो जाए? अगर ऐसे x y exist करेंगे तो बताइए वो कौन से हैं, कितने हैं, और अगर नहीं एग्जिस्ट करेंगे तो क्यों नहीं करेंगे? टिप्पणी कीजिए आप, कॉपी पेन उठाएं, लिखें equation, ट्राई करें, फिर मेरा solution देखना। आइए solution बताता हूं। Log x minus log y हमें log x plus y के बराबर यहां पे दिया हुआ है। ओके सर, तो यहां पे मेरा जो log x plus y है वो है log x minus log y, इसको लिख दिया log x by y, ठीक है। अब लोगैरिथम जो है वो एक मोनोटोनिक फंक्शन होता है। सर मोनोटोनिक फंक्शन मतलब, मतलब ये उसका ग्राफ जो है ये इंक्रीजिंग होता है, है ना, या फिर डिक्रीजिंग होता है। इस लोगैरिथम का ग्राफ जो है यहाँ पे ई बेस है तो ये इंक्रीजिंग ग्राफ है, है ना। वन वन फंक्शन यहाँ पे है, ये वन वन फंक्शन है। तो यहाँ पे क्या होता है, ऐसे फंक्शन में आप जैसे ही ये log और यहाँ पे भी log है तो log दोनों तरफ से हटा सकते हो, या यूं कहें ये x plus y को डायरेक्टली हम xy के बराबर लिख सकते हैं, ठीक। ओके सर, अब y को जब मैं यहाँ पे लेके आता हूं तो y और y y square हो गया, ये y और x मल्टीप्लाई होके yx हो गया, और यहां बचा हमारा सिर्फ x। x को लेफ्ट में लाते हैं तो यहां माइनस एक्स हो गया। यहां पे नोटिस कीजिए आप, ये y में क्वाड्रेटिक equation बन गई है। This is a quadratic equation in y। और एक और बात नोटिस कीजिए, ये x मेरा log के आगे रखा हुआ है, y मेरा log के आगे रखा हुआ है, तो मेरा जो x है वो भी पॉजिटिव होना चाहिए, मेरा जो y है वो भी पॉजिटिव होना चाहिए, होना ही पड़ेगा, x y पॉजिटिव है तो यहाँ पे पॉजिटिव xy को लेकर के मेरा डिस्कशन हो रहा है। अब यहाँ पे अगर मैं y निकालना चाहूं तो मेरा y आ गया माइनस एक्स, plus minus under root b square minus four a c. तो जब आप ये माइनस फोर ए मेरा वन है, है ना, सी मेरा माइनस एक्स है, divide by two a, a कितना है वन, ठीक है। तो मेरे पास y की दो वैल्यूज आएंगी। यहाँ पे क्लियरली देखिए आप, y की मेरे पास यहाँ पे दो वैल्यूज हैं, ठीक है। Y की मेरे पास यहाँ पे लिख देता हूँ, y की मेरे पास दो वैल्यूज हैं। एक वैल्यू कितनी है, minus x minus x minus minus x minus under root of x square plus four x, x square plus four x divide by two, और दूसरी जो वैल्यू है वो है y is equal to minus x plus minus x plus under root of x square plus four x divide by two. यहां पे हमें समझना होगा कि x मेरा पॉजिटिव है ही, x मेरा पॉजिटिव है, ठीक है, तो x पॉजिटिव है तो ये पॉजिटिव हो गया, ये भी पॉजिटिव हो गया, और ओवरऑल क्वांटिटी मेरी नेगेटिव हो गई। तो यहां पे ये हमें समझ में आ गया कि दिस क्वांटिटी इज नेगेटिव, ये क्वांटिटी मेरी नेगेटिव है, और y जो है, y मेरा पॉजिटिव है, तो y कभी भी इसके बराबर नहीं हो सकता, तो ये चीज संभव नहीं है, this is not possible, y इसके बराबर नहीं हो सकता, तो y यहां पे इसके बराबर हो गया, ठीक है। अब क्या यहां पे y मेरा इस केस में पॉजिटिव है क्या? बिल्कुल, ये एक नेगेटिव चीज है, ये एक पॉजिटिव चीज है, और पॉजिटिव वाली मैग्नीट्यूड में ज्यादा बड़ी है नेगेटिव से। क्यों? क्योंकि देखो एक्स स्क्वायर का जब हम रूट लेते हैं तो यहां पे वो x मिलेगा, ठीक है ना, और अगर एक्स स्क्वायर में कुछ जोड़ देंगे अपन, इसका रूट लेंगे तो वो ग्रेटर देन एक्स होगा, तो this quantity is greater than x, और उसमें से माइनस एक्स करोगे आप, पॉजिटिव वैल्यू होगी, ठीक है। तो यहां पे ये बात एकदम क्लियर है, ये बात क्लियर है कि ये चीज पॉजिटिव है मेरी, ठीक है ना, ये एक पॉजिटिव क्वांटिटी है, ठीक है ना, ये एक पॉजिटिव क्वांटिटी है, और यहां पे y भी मेरा पॉजिटिव है, तो y मेरे को मिल गया, ठीक है। अब देखिए एक बात यहां क्लियर हो गई कि x मेरा पॉजिटिव होना चाहिए, ठीक है। तो हम यूं बोल सकते हैं कि इसको सेटिस्फाई करने वाले जो x और y होंगे, उसको मैंने x कोमा y का नाम दे दिया, इसको सेटिस्फाई करने वाले जो x और y होंगे, x कोमा y का नाम दे दिया मैंने, वो कुछ ऐसे होंगे। X को मैं कुछ t मान लेता हूं, x को कुछ t मान लेता हूं, x अगर मैंने t मान लिया, x अगर मैंने t मान लिया ना यहां पे, तो y t की टर्म्स में आ जाएगा, तो वो हो जाएगा t square plus four t minus t divide by two, where t is positive, है ना, क्योंकि x को मैंने t माना है ना, तो x मेरा पॉजिटिव है तो t भी मेरा पॉजिटिव, ठीक है, वेयर t is positive. तो ये बात यहां क्लियर हो गई कि जो x कोमा y इस फॉर्मेट के होंगे वो x कोमा y इस equation को सेटिस्फाई करेंगे, और जो x कोमा y इस फॉर्मेट के नहीं होंगे वो यहां पे सेटिस्फाई नहीं करेंगे। एक एग्जांपल के लिए बता देता हूं। फॉर एग्जांपल, फॉर एग्जांपल ये मेरा आंसर आ गया, this is my answer, this is my answer, question हो गया सॉल्व। एक एग्जांपल के लिए जैसे t की वैल्यू मैं वन पुट कर देता हूं, तो वन कोमा t की वैल्यू वन पुट करोगे तो root five minus one by two, तो one comma root five minus one by two इसको सेटिस्फाई करेगा। x की वैल्यू वन और y की value root five minus one by two इसको सेटिस्फाई करेगी। ऐसे ही t की कोई दूसरी पॉजिटिव वैल्यू डाल दोगे तो y निकल के आ जाएगा, x तो अपना डाल ही रहे हैं अपन। तो ऐसा करके हम ये समझ सकते हैं कि x कोमा y जो इस फॉर्मेट के होंगे यहां पे वो इस equation को मेरे सेटिस्फाई करेंगे। समझ में आ रही है बात आपको? तो यहां पे ये एक आइडेंटिटी नहीं है, लेकिन लेफ्ट साइड कुछ एक्स वाई के लिए राइट साइड के बराबर हो सकती है। वो एक्स वाई कौन से होंगे समझ लिया हमने। मैं कोई बड़ा प्रॉब्लम सॉल्व कर रहा था, वहां मुझे बीच में ये equation दिखाई दी और वहां पे मुझे कमेंट करना पड़ रहा था कि क्या ये equation पॉसिबल है। तो मैंने सोचा कि इस equation से आप से भी रूबरू करवाते हैं, मजा आएगा। इसी तरीके के वीडियोस लेकर के मैं आपके बीच फिर हाजिर होता रहूंगा। तब तक के लिए बाय बाय बाय।